जय जीवदानी। Beauty with Astrology की फाउंडर मैं Kaamiini Khanna, आप सभी समझदार श्रोताओं के साथ एक बार फिर साप्ताहिक राशि भविष्य लेकर हाजिर हूँ। ये साप्ताहिक राशि भविष्य तारीख 19 सितंबर 2021 से लेकर तारीख 26 सितंबर 2021 तक का है। इससे पहले कि मैं इस सप्ताह में घटने वाली घटनाओं का विवरण आपको दूं, आप सबसे नम्र निवेदन है कि प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरा ये YouTube channel YouTube slash beauty with astrology. जब आप सब्सक्राइब करेंगे तो पॉपअप होके ऊपर बेल बटन आएगा और उसे क्लिक करते ही मेरे चैनल की सभी जानकारियाँ आप तक सबसे पहले पहुंचती रहेंगी। मैं जो राशिफल बताती हूं वो लग्न के अनुसार है और जिनको कंसल्टेंसी चाहिए उनके लिए मैंने WhatsApp नंबर दिया हुआ है। तो चलिए आइए हम जानते हैं इस सप्ताह में होने वाली घटनाओं का विवरण। तारीख 19 को चंद्रमा कुंभ राशि में है अहोरात्र, और इस दिन गणेश जी का विसर्जन है। अनंत चतुर्दशी है। पूर्णमासी उत्तरात्रि पाँच बज के अट्ठाईस मिनट तक रहेगी। तारीख 20 को पौष्टपदी पूर्णिमा कंटिन्यू करती है। पूर्णिमा उत्तरात्रि पाँच बज के चौबीस मिनट तक रहेगी। इस दिन भागवत सप्ताह समाप्ति रहेगी। सन्यासी नाम चातुर्मास समाप्ति भी हो जाएगी। 21 तारीख को श्राद्ध शुरू हो जाएंगे। जिन लोगों को पूर्णमासी का श्राद्ध करना है वो लोग 20 तारीख को पूर्णमासी का श्राद्ध कर सकते हैं। 21 तारीख को प्रतिपदा का श्राद्ध है। 22 तारीख को द्वितीया का श्राद्ध है और इसी दिन बुध तुला राशि में प्रवेश कर जाएंगे सुबह आठ बज के आठ मिनट पर। मैं आप लोगों को बुध के तुला राशि में प्रवेश करने का वीडियो सविस्तर दूंगी। 23 तारीख को तृतीया श्राद्ध है। 24 तारीख को संकट चौथ है। चंद्रमा रात्रि आठ बज के अड़तालीस मिनट पर उदित होंगे। जो लोग गणेश जी का ये व्रत रखते हैं वो चंद्रमा को देखकर अपना व्रत खोल सकते हैं। इसी दिन चतुर्थी का श्राद्ध है, भरणी श्राद्ध भी इसे कहा जाता है। 25 तारीख को चंद्रमा शाम छः बज के पंद्रह मिनट के बाद उच्च के होने वाले हैं वृषभ में, लेकिन याद रहे वहां पर पहले से ही राहु मौजूद हैं, तो उच्च के होने पर भी चंद्रमा अपना पूरा फल नहीं दे पाएंगे, आधा अधूरा फल ही देंगे और पीड़ित भी रहेंगे। 26 तारीख को षष्ठी श्राद्ध है। मैं Kaamiini Khanna बता रही थी इस सप्ताह में होने वाली घटनाओं का विवरण। आइए जानते हैं कि सूर्य कन्या राशि में प्रवेश कर चुके हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में आपको फिर से एक बार लिंक दे देती हूँ। गुरु नीच के हो चुके हैं और अब बुध कुछ दिनों के लिए तुला राशि में प्रवेश करने वाले हैं, तो बुध ज़्यादा देर वहां पर नहीं रहेंगे तुला में, फिर वो वक्री होकर वापस आएंगे कन्या में 1 अक्टूबर को। तो इन जो थोड़े दिनों में क्या असर दे पाएंगे बुध, वो भी हम थोड़ी सी बातों में जानेंगे, क्योंकि उसका जो पूरा सविस्तर वीडियो है वो मैं आपको दूसरे वीडियो में दूंगी। आइए जानते हैं मेष से लेके मीन राशि तक का राशि भविष्य। मेष राशि, अभी भी आपके लग्न के स्वामी बुध के घर में हैं, अनकंफर्टेबल हैं, आप थोड़े से बीमार हो सकते हैं। अपनी त्वचा, अपना ब्लड प्रेशर, अपना किसी भी प्रकार की चोटें वोटों से बचने का ये समय है। और अगर आपकी कोई तबीयत ज़्यादा ख़राब होती है तो आपको डॉक्टरी सलाह लेनी है। आप लोन्स वगैरह से रिलेटेड भी परेशानियां पालिए मत, ना दीजिए लोन ना लीजिए इन दिनों। अभी सूर्य प्रवेश कर गए हैं आ, कन्या राशि में, इसलिए मंगल को सपोर्ट मिलेगा और इस वजह से आप कुछ एक काम अपने कर पाएंगे जो आपसे रिलेटेड अटके हुए थे, तबीयत से रिलेटेड अटके हुए थे। अब जो द्वितीय भाव में राहु बैठा है वो जस का तस है और परिवार से आपको सेटिस्फेक्शन नहीं, बेचैनी है, कलुषित व्यवहार है। आपको गुरु के नीच होने का भी अपने आप में एक जंजाल लग रहा है, क्योंकि आपको गुरु जो खर्चे करवा रहे थे, जो पैसे दे रहे थे, वो आपको पैसे अचानक रुकते हैं। आपकी बुद्धि में जो सात्विकता थी, जो ज्ञान था, वो भी रुकता है। लेकिन याद रहे कि गुरु की दृष्टियां बहुत अच्छी हैं, आपके घर पर है गुरु की दृष्टि, आपके सुखों पर है, तो जितनी भी परेशानियां हों आपके सुखों में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। हाँ, विशेष रूप से तबीयत को संभालना केतु के और मंगल की वजह से आपके लिए ज़रूरी रहेगा। शनि के दशम स्थान में रहने के कारण आपके कुछ ऐसे काम जो मीडिया से रिलेटेड, जो नेता अभिनेतागिरी से रिलेटेड, या कोई पेट्रोल, लोहा, लकड़ी, कोई ऐसे काम करते हैं, काली चीज़ों से रिलेटेड काम करते हैं, फिल्म लाइन से रिलेटेड काम करते हैं, तो वो 11 अक्टूबर के बाद शनि उदित होने वाला है, तब तक थोड़े ढीले ही चलेंगे। आपकी माँ की तबीयत पहले से ज़्यादा सुधरेगी, हेल्पर से ज़्यादा हेल्प मिलेगी। और शुक्र अभी बने हुए हैं तुला राशि में ही, अभी शुक्र वृश्चिक राशि में जब प्रवेश करेंगे तब की तब देखी जाएगी। फिलहाल आपको विवाहित जीवन से फुल सपोर्ट और येन के प्रकार राहु रहते हुए भी परिवार से मनमुटाव नहीं होने देते। विद्यार्थियों के लिए ये समय जो है ये अच्छा है, विद्या पढ़ाई अध्ययन जारी रखें। मैत्री उत्तम कोटि की होगी आप लोगों की, और नौकरी पेशा लोगों के लिए थोड़ा ढीला है समय, लेकिन आगे चल के ये बातें सुलटेंगी। प्रेम संबंधों में पहले से थोड़ा सुधार आएगा। वृषभ राशि, लग्न के स्वामी शुक्र पहले से ज़्यादा स्वस्थ हैं और अपने ये जो आने वाले 7-8 दिन हैं इसमें अपना पूरा सहयोग आपको दे रहे हैं। लोन्स वगैरह से रिलेटेड काम आपके हो रहे हैं।
आपकी तबीयत भी पहले से सुधर रही है, मामा पक्ष से सहयोग है। बुध और सूर्य का कॉम्बिनेशन दिमाग में लाइट लाएगा और आपके डिसीजंस कुछ सरकारी दरबारी कामों से रिलेटेड, कोर्ट केसेस से रिलेटेड, पैतृक संपत्ति से रिलेटेड जो थे वो सॉर्टेड होंगे। अब ये मंगल की जो अनिष्टता है वो भी थोड़ी कम होगी और आप जो बहुत खर्चों से परेशान थे या विवाहित जीवन से बहुत परेशान थे तो वो भी थोड़ा कंट्रोल में आएगा। लेकिन फिर भी गुस्सेबाजी और अपने आप में कलह क्लेश करना ना बच्चों के साथ ना विवाहित जीवन के पार्टनर के साथ आपके लिए उचित रहेगा। गुरु के नीच होने से आपके ऐसे कई सारे काम जो ऑफर्स आपने पीछे छोड़ दी थी और नहीं बन रहे थे तो वो ऑफर्स अभी वापस आए हैं, उनको हाँ बोलिए और 11 अक्टूबर के बाद ये काम गति पकड़ेंगे। तब तक आपको अपने विषय में, तबीयत के विषय में थोड़ा सा ध्यान रखना है। पेट से रिलेटेड समस्याएं, गर्दन गुदा नीचे के पैर से रिलेटेड समस्याएं, इन बातों का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। परिवार से जो थोड़ा बहुत मनमुटाव था या आपको कोई ऐसी बेचैनी जो मानसिक बेचैनी थी, उसके लिए आप हरी चीज़ें खा सकते हैं, हरे कृष्णा के जाप कर सकते हैं या दुर्गा सप्तशती के पाठ कर सकते हैं। मिथुन राशि, बहुत दिनों से आप समस्याओं से जूझ रहे हैं, अब जाके एक समस्या आपकी खत्म होती है, धीमे धीमे आपका काम बढ़ रहा है। अभी नीच के गुरु तो आए लेकिन फिर भी आपका काम बनाने के लिए आए, आपके कई सारे काम बनाएंगे, लेकिन तबीयत, गर्दन, गुदा, बैक, आपकी किसी प्रकार से नीचे के पैर, ये पेट, इन सब की परेशानियों से बचिए। व्यावसायिक पार्टनर के साथ अनबन ना कीजिए, लोगों के साथ कम बात कीजिए, चुप रहिए, अपने आप आपका परिवार आपका सपोर्ट करेगा और संचित धन जो बेकार हो रहा था वो भी मिलेगा। आपकी रेनोवेशन करा के गए हैं घर की बुध, और वो अब आपको व्यवसाय में भी और आपके बच्चों से रिलेटेड जितने काम हैं वो भी अच्छे सुझवाएंगे, मैत्री बढ़ेगी आपकी। और शुक्र भी आपको इन दिनों पूरा साथ दे रहे हैं बच्चों से रिलेटेड, तो आप जो बहुत नाराज़ थे बच्चों से वो बात अब पहले किसी नहीं रही, सुधर रही हैं स्थितियाँ। हाँ, जो काम बढ़ रहे हैं वो आपको तकलीफ दे रहे हैं, थक रहे हैं आप, लेकिन काम जब मिलता है तो इंसान थकता ही है और विवाहित जीवन का सपोर्ट कम रहेगा, इस वजह से अकेले ही करना पड़ेगा काम। अकेले करें लेकिन कामों में आगे बढ़ें। विद्यार्थियों के लिए इस समय अच्छा है, आप जो चूज़ करना चूज़ करके वीज़ा वगैरह लगाना है तो लगा सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं। नौकरी पेशा लोगों के लिए समय अभी अच्छा नहीं, आप चुप रहिए, जो होता है समय की चाल देखिए और अपनी रजामंदी ज़्यादा मत दिखाइए, शांत रहिए। कर्क राशि, कर्क राशि के लिए कुंभ में चंद्रमा सप्ताह शुरुआत में रहेंगे, तो ये सप्ताह जो है इसमें चंद्रमा का भ्रमण शुरुआती चार पाँच दिनों के लिए अच्छा है। अभी जो दो दिन रहेंगे वो थोड़े से उदासी वाले रह सकते हैं, संडे सोमवार तक। तो आपको पानी ज़्यादा पीना, शिव जी की आराधना करना, चांदी या मोती पहनना उचित रहेगा।
आपके परिवार में जो लोग हैं अभी भी आपकी सहायता सपोर्ट कर रहे हैं। आपके कागजी व्यवहार पूरे हुए, आपके कोई ऐसे व्यवहार जो पैसों से रिलेटेड थे वो भी पूरे हुए। आपके छोटे भाई बहनों की उन्नति अब होगी और उनसे रिलेटेड कोई आपके काम थे तो भी बनेंगे। नए नए ऑफर्स आपको काम से मिलेंगे। आपके विवाहित जीवन का सपोर्ट थोड़ा कम है तो आपको गुस्सेबाजी वगैरह नहीं दिखानी है और इस सपोर्ट को ख़त्म नहीं करना है। ये स्थिति अगले 11 अक्टूबर तक ठीक होगी। माइंड पर केतु बैठा लोनली बनाता है आपको, इसलिए आप लोगों में बैठना सीखिए, लोगों से मिक्स होना सीखिए और गुरु आपकी शादी के योग वापस लाता है। आपको उचित वर वधू मिलने के लिए थोड़ा ज़्यादा देखना पड़ेगा, संभल के देखना पड़ेगा कि जो ऑफर आया है वो कैसा है, मेरे लिए उचित है या नहीं है। पैसे आपको निरंतर माता से सपोर्ट और कहीं ना कहीं से मिल जाते हैं। हालांकि पैसे की तंगी है आपको, लेकिन ये तंगी आते कुछ दिनों में कम हो जाएगी। माँ के फुल सपोर्ट से आप काफ़ी कुछ पा सकेंगे। नौकरी पेशा लोगों के लिए इन दिनों समय थोड़ा ढीला ढाला है। आपको जो नौकरी मिलती है वो ले लीजिए, मना मत करिए। और प्रेम संबंध वालों के लिए ये समय बहुत अच्छा है, आगे बढ़िए, ग्रैब कीजिए स्थिति की। अब तुला में बुध आकर बहुत ज़्यादा सपोर्ट तो नहीं करेगा प्रेम संबंधों में, लेकिन घर की व्यवस्थाओं को सुचारू रूप से चलाएगा। माँ की तबीयत ठीक होगी। सिंह राशि, आपके लग्न भाव का स्वामी अब द्वितीय भाव में बुध के साथ मंगल के साथ आपको काफ़ी कुछ काम बढ़ेंगे, पैसे आएंगे, अ, सरकारी दरबारी काम बनेंगे, आपकी वाणी में हो जाएगा, आपकी पर्सनैलिटी निखरेगी, आपको परिवार से सपोर्ट मिलेगा। इन दिनों छोटे भाई बहनों से सपोर्ट है, यात्राएं शुभ हो रही हैं। बस आपका माइंड आपसे कहता है कि अभी स्थितियां अच्छी नहीं हैं, तो ये माइंड का खेल है। थोड़ा सा माइंड को टेम कीजिए और अपने आप सोचिए कि सब अच्छा चल रहा है। दो चार एस्पेक्ट जो बिगड़े हुए हैं विवाहित जीवन से स्पेशल, उसमें चुप रह के स्पेस बना के ख़त्म कीजिए मैटर। मेरे बोलने का मतलब आपको कोई डाइवोर्स वगैरह भी नहीं लेना है। 11 अक्टूबर के बाद स्थिति अच्छी हो जाएगी और आपके कार्यस्थल पे जितने काम आपके बढ़ रहे हैं उनको ग्रैब कीजिए। आपके ऑफर्स आते आते अगर रुक जाते हैं तो थोड़ा सा रुकिए। मंगल के स्थानांतरण के बाद ये स्थितियां काफ़ी कंट्रोल में आ जाएंगी। अभी जो बुध का स्थानांतरण है वो आपको यात्राओं से रिलेटेड भी कुछ फायदे दिलाएगा और छोटे भाई बहनों से फायदे दिलाएगा और पैतृक संपत्ति या कोर्ट केसेस से रिलेटेड जगहों पर भी आपको सपोर्ट करेगा। आपके प्रेम संबंध इन दिनों अच्छे रहेंगे। बीच में दो ढाई दिन सप्ताह के अंत से पहले कुछ ऐसे आएंगे कि आपको संभालना पड़ेगा। कन्या राशि, कन्या राशि के लिए लग्न में बना हुआ बुध अब आगे खसक रहा है, वो भी अच्छे के लिए। परिवार से सपोर्ट, पैसों का आना, जो व्यवसाय किया था उससे पैसे मिलना, अब आपकी इनकम आती रहेगी, आपको सपोर्ट मिलेगा परिवार का और आप भी कॉन्फिडेंट रहेंगे कि बिजनेस बढ़ रहा है, पिता से भी पूरा सहयोग है।
छोटे भाई बहनों से जो अनबन और यात्राओं में जो परेशानी है वो निरंतर है। तबीयत को संभालना अभी ज़रूरी है क्योंकि लग्न में मंगल विराजमान है, इसलिए आपके बच्चों से रिलेटेड कोई आपको समस्याएं हैं अभी तो वो जल्द ही बस महीने भर में दूर हो जाएंगी या महीने से भी कम। और कुछ अध्ययन पढ़ाई मित्रों से रिलेटेड है तो चुप रहिए, स्पेस बना के चलिए, पढ़ाई बढ़ाने के लिए मेहनत कीजिए। अब जाकर गुरु भी नीच के हुए तो ज्ञान अर्जन तो वो नीच के होकर भी कराएंगे और धन लाभ वगैरह भी कराएंगे। पैतृक संपत्ति से रिलेटेड व्यवहार और आपके कुछ ऐसे व्यवहार जो कोर्ट केसेस वगैरह में अटके हुए थे उसके लिए आप आगे जा सकते हैं। सूर्य का स्थानांतरण विवाहित जीवन से सपोर्ट, व्यावसायिक पार्टनर से सपोर्ट दिलवाता है और विदेश रिलेटेड काम बुद्धिमानी से करवाता है। तुला राशि, तुला राशि के लिए लग्न में बैठा शुक्र अभी इस सप्ताह में तो आपको फुल सपोर्ट देगा। विवाहित जीवन में रोमांटिसिज्म और खुशियां छाई रहेंगी। आप भी अपनी पर्सनालिटी को लेकर आश्वस्त रहेंगे। बुध के प्रवेश से व्यवसाय भी सूचेगा। आप पहले से ज़्यादा सोच समझकर अब बिजनेस करेंगे, ऑफर्स लेंगे, जो कि एक अच्छी स्थिति है। हाँ, धन जो नहीं आ रहा था अब पिछले दिनों आपको जद्दोजहद करके दिला भी गया वो, लेकिन जो भी कमी है या खर्चे हैं या बेचैनी है वो धन के लिए, उसके लिए आपको करनी चाहिए किसी भी प्रकार से माँ दुर्गा की आराधना या अम्बा जी की आराधना मंगलवार के दिन। आप अपने जो कार्य हैं घर से रिलेटेड उनके लिए अभी बेचैनी मत कीजिए, प्रॉपर्टी वगैरह खरीदने के लिए, नहीं तो बेचैनी बढ़ेगी और आपके पैसे फंस जाएंगे। आपके परिवार से कम सपोर्ट है और आप परिवार से आश्वस्त नहीं, इसलिए भी आपके धन, संचित धन की आपको फिक्र है। विवाहित जीवन से भी आपको सपोर्ट नहीं है, झगड़े फसाद हैं, इसलिए आपको थोड़ी बेचैनी है। फिर भी जितना भी आप कर पा रहे हैं उतना बहुत है। जो अच्छे ग्रह हैं उनको देखिए। सूर्य आपको विदेश रिलेटेड काम दिलवाएगा, बुध आपके व्यवसाय को बढ़ाएगा, आपकी पर्सनालिटी में इजाफा होगा। पेट से रिलेटेड समस्याओं को संभाल के और गलत खान पान मत कीजिएगा। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि के लिए आपके लग्न भाव का स्वामी अभी अनकंफर्टेबल है। बहुत काम, थकन, पैतृक संपत्ति से रिलेटेड विवाद, जमीन जायदाद से रिलेटेड चिंताएं, और आपको ऐसा होगा कि धन आ नहीं रहा और खर्चे सामने बहुत खड़े हैं, तो वो खर्चों के लिए धन अब आ जाएगा, चिंता मत कीजिए। आपके विदेश रिलेटेड काम भी बन रहे हैं। आपके कुछ ऐसे काम थे जो प्रेम संबंधों के कारण बन गए, उनके सपोर्ट से बन गए, और व्यवसाय भी अब बुद्धिमानी से बढ़ेगा। तबीयत संभालनी पड़ेगी, हालांकि तबीयत एक ऐसी जगह पर बढ़ेगी जहाँ पर तबीयत पर खर्च होगा और आपकी तबीयत ठीक हो जाएगी। अब यहाँ पर आपके परिवार का सपोर्ट आपको कम है, लेकिन फिर भी आपके परिवार के कारण आपके कुछ ऐसे काम जो ऑफर्स अटके हुए थे उनके सहयोग से बढ़ेंगे। छोटे भाई बहनों की तबीयत का ध्यान रखना आपके लिए उचित रहेगा। अपने बच्चों की तबीयत का ध्यान रखना भी उचित रहेगा। गलत डिसीजन और निर्णय मत लीजिएगा। आपके मित्र मंडली आपको थोड़ा सा पीछे हट के दिखाएगी तो कोई बात नहीं, आप उनसे स्पेस बनाइए, अपने काम बनाने की कोशिश कीजिए। समय अच्छा है। जो काम आपने सरकारी दरबारी अभी बनाए थे उनका रिजल्ट आने का समय आ गया, पैसे बटोरिए अपने। धनुराशि, धनुराशि के लिए अभी उचित समय नहीं, नीच का गुरु हो गया तो कॉन्फिडेंस में कमी, अपने आप में आकर्षण में कमी, सुंदरता में कमी, ये सब दिखता है। फिर भी आपको परिवार का फुल सपोर्ट है, तबीयत अच्छी है, माँ की तबीयत का ध्यान विशेष रूप से रखना है, घरेलू सुखों का ध्यान रखना है। आपकी माता से जो सहयोग रहता है उसमें उनकी तबीयत खराब होकर सहयोग ना हट जाए, ये भी देखना है। माइंड आपका गलत सोचता है, गुस्सेबाजी अभी चल रही है, वो 11 अक्टूबर के बाद जुबान पर कंट्रोल आएगा, लेकिन आपको थोड़ा सा संभल के ही रहना है। अगली अप्रैल तक बोलना नहीं है ज़्यादा। आपके कुछ ऐसे काम जो ऑफर हुए थे वो अब वर्कआउट होंगे और आपके कामों में गति आएगी। नौकरी के लिए आवेदन भरा था तो मिलेगा और पैसे जो अटके हुए थे वो भी आएंगे। कोर्ट केसेस वगैरह से रिलेटेड भी परेशानियां दूर होंगी। कुछ विवाद थे पैतृक संपत्ति से रिलेटेड तो वो भी आप आगे बढ़ के उनके लिए सॉर्टेड कर सकते हो। बच्चों के लिए इन दिनों थोड़ा परेशानियां हैं, थोड़ा सा पुश कीजिए अपने आप को। गणेश जी की आराधना कीजिए, हनुमान जी की आराधना कीजिए। छोटे छोटे बच्चे आराधना ना कर पाएँ तो उनके माता पिता उनके लिए आराधना करें, उनको जल पिला दें। और बाकी अगर आप अपने कामों में कमी पाते हैं तो गणेश जी की आराधना मंगलवार और बुधवार ज़रूर कीजिए, या सिर्फ मंगलवार ही कीजिए। मकर राशि, मकर राशि के लिए लग्न में बैठा शनि आपको पूरा फायदा नहीं दे पा रहा क्योंकि इन दिनों वो वक्री है। 11 अक्टूबर के बाद पूरा फायदा देगा और फिर धन आएगा, धन आप पर खर्चा होगा, आप अपने कामों पर लगाएंगे, अपने आकर्षण को बढ़ाने के लिए, अपनी पावर बढ़ाने के लिए, तो अच्छी बात है। तबीयत अच्छी करके गया है सूर्य और अब वो आपके पार्टनर से रिलेटेड, विवाहित जीवन के सपोर्ट से रिलेटेड काम बनाना शुरू करता है। यात्राएं शुभ रहेंगी और यात्राओं में आपके कुछ काम बनते नजर आते हैं मुझे। और इन दिनों जो शुक्र का भ्रमण है वो भी मानसिक रूप से आपको थोड़ा सा चैन देता है जो राहु ने छीन लिया था। राहु आपको व्यसनों में डाल रहा था, अब शुक्र आपसे काम करने को कहता है। मीडिया से रिलेटेड काम, व्यवसाय, बोलने चलने से रिलेटेड काम करने हैं आपको। आपके कुछ ऐसे काम जो पिता के सहयोग से होने थे वो भी होंगे। आपके विवाहित जीवन का अभी इस सप्ताह में सपोर्ट रहेगा। गुरु की शुभ दृष्टि होने के कारण जो अचानक से झगड़ेबाजी वगैरह उठ खड़ी हुई थी वो खत्म होंगी। व्यावसायिक पार्टनर के साथ भी संबंध आपके अच्छे होंगे। नौकरी पेशा लोगों के लिए समय बहुत अच्छा है। नौकरी के आवेदन भरें, आपको नौकरी मिल सकती है। प्रेम संबंधों के लिए ये दिन अच्छे नहीं हैं, रुकना पड़ेगा 20 नवंबर तक। और बच्चों के लिए पढ़ाई की ओर बढ़ना बहुत अच्छा रहेगा। कुंभ राशि, लग्न में बैठा शनि अभी वक्री, तो 11 अक्टूबर के बाद वो ठीक होगा और आपको कई सारी काम आपके धनाधन करा के देगा। तब तक नीच का गुरु आपके पैसों से रिलेटेड जो पैसे आए थे वो धनाधन खर्चे ना करा दे, आपके वो विदेश रिलेटेड काम ना बिगाड़े, इसलिए आपको परिवार से सपोर्ट लेना, अपने बड़े भाई बहनों से सपोर्ट लेना, उनके साथ बना के रखनी ज़रूरी है। आपको अपने वाणी से रिलेटेड कुछ काम है तो उसमें भी संभल के बोलना है। इन दिनों बुध की स्थिति तो अच्छी है, लेकिन मंगल के वहाँ होने के कारण बुध अपना पूरा फैसला नहीं दे पाता और सूर्य सपोर्ट करेगा तो आप थोड़ा बहुत अपने दिमागी और शारीरिक परेशानियों को आप कंट्रोल में कर पाएंगे। आपके विवाहित जीवन में भी आपको सपोर्ट मिल सकता है व्यावसायिक पार्टनर से, और विवाहित जीवन के सपोर्ट से आप आगे बढ़ सकते हैं। ऑफर्स आ रहे हैं नए नए, उनको प्लीज़ मना मत करिए, ले लीजिए। और कुछ ऐसी यात्राएं जिसमें आनंद के लिए आपको सिर्फ जाना है तो भी जाइए। आपके कोई सात्विक काम, कोई धार्मिक कामों में आपकी उन्नति अगर हो रही है तो करिए। ये केतु जब तक वृश्चिक में रहेगा आपका झंडा फहरा देगा कामों का। मीन राशि, मीन राशि के लिए आपके लग्न भाव का स्वामी जो है गुरु, नीच का होकर आपको बीमार करता है, तबीयत खराब करता है, लेकिन सुधारेगा भी धीमे धीमे, क्योंकि आपकी बुद्धि सही चलेगी, डिसीजन सही होंगे, बच्चे सपोर्ट करेंगे। विवाहित जीवन से इन दिनों सपोर्ट तो है, लेकिन उनकी तबीयत भी संभालना आपके लिए ज़रूरी है। सूर्य की दृष्टि से अब आप पहले से बेहतर फील करेंगे, आत्मिक आनंद रहेगा, मन पर जो बोझ था वो कम होगा। आप अपने आप में लोन्स वगैरह लेने की प्लान कर रहे थे वो भी वर्कआउट होंगे, व्यावसायिक पार्टनर के साथ काम बनेंगे और विवाहित जीवन के पार्टनर के साथ भी आप काम कर सकते हैं। जो काम बन नहीं रहे और आधे अधूरे हो रहे हैं उनके लिए आप गणेश जी की आराधना मंगलवार के दिन कीजिए और आपके लिए हमेशा ही शिव जी की आराधना उचित रहेगी। आपके कोई तबीयत से रिलेटेड या व्यवसाय से रिलेटेड काम इन दिनों शुक्र बनाने के लिए आया हुआ है तो वो कर लीजिए। और यात्राओं में जो लाभ होता है उसमें भी अपनी तबीयत संभालते हुए, अपनी दवाइयाँ वगैरह साथ लेते हुए आपके काम सारे बन जाएं, बस इस पर ध्यान दीजिए, काम बनाइए, क्योंकि काम इन दिनों जितने भी बन रहे हैं उनको ग्रैब करना है, किसी भी छोटे काम को भी मना नहीं करना है। अपनी माँ की सलाह ज़रूर लीजिए और उनकी तबीयत का भी ध्यान रखिए। बच्चों से रिलेटेड परेशानियां सप्ताह के पाँच दिन में सॉर्टेड होगी। सोम तक थोड़ी परेशानी है, उसके बाद नहीं रहेगी। और फिर सप्ताह के अंत में थोड़ा उनके विषय में आपको सोचना पड़ेगा, अपनी मानसिक स्थिति के विषय में भी सोचना पड़ेगा। टेंशन मत लीजिए, सप्ताह बहुत फ्रूटफुल है, कई सारे काम आपके बनाएगा। शुक्र बनाएगा, बुध बनाएगा, चंद्रमा बनाएगा, राहु और केतु की भी स्थिति अच्छी है। मैं Kaamini Khanna बता रही थी मेष से लेके मीन राशि तक का राशि भविष्य। फिर मिलेंगे इसी तरह साप्ताहिक राशि भविष्य लेकर, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, धन्यवाद और नमस्कार। Beauty with Astrology का नारा है कि पौधे लगाएं, व्यवसाय बढ़ाएं, पर्यावरण ठीक करें और पॉल्यूशन कम करें। राहु केतु शनि की शांति के लिए बुजुर्गों की सेवा करें, वृद्धों की सेवा करें, सास ससुर और माता पिता की सेवा करें। God bless you, take care and good bye. आज्ञा दीजिए, धन्यवाद और नमस्कार।